हालो दोस्तो नमस्कार आज मैं एक मार्बल की मूर्थी यानि हनुमान जी की बहतरिन मूर्थी मार्बल की उस पे मैं काम करने वाला हूँ देखिए स्टार्ट में सरुआत में गोल्ड कलर से करता हूँ कभी भी दोस्तों, आप Gold color कॉनसा भी लगा सकते हैं, Ale based वाला लगा सकते हैं और water base भी Gold color आता है, उससे भी आप Gold color लगा सकते हैं, दोस्तों. हमारा Gold color का काम पूरा हो चुका है, एक दम बढ़िया हो गया काम, अब हम दूसरा step, जानि आँक पनाने की वीदी होती है, क्योंकि मूर्ति का जो फोकुस होता है वह आख पर ही होता है ज्यादा तर तो आप जबी भी काम करें तो अच्छा काम कीजिएगा आख बनाने का अगर आप प्रोफेशनल आर्टिस्ट है तो कोई बात नहीं लेकिन आप शिक रहे हैं तो प्रैक्टिस कीजिएगा इसके काम में ब्लेक कलर की आउट लर्निंग देकर मैं आख पना देता हूं और हमारा आख और प्रेश का काम पूरा हो चुका है दोस्तों मैं अब तिलक रगने का काम कर रहा हूं देखिए दोस्तों इसमें ऐसा होता है कि कई लोग फेश्ट बाद में करते हैं लेकिन मेरी आदत है मैं फेश्ट पहले ही कर लेता हूं तो जैसी जिसको जिसको आप जिस तरह से करें उस तरह से आप हो सकता है काम दोस्तों इसमें शेडिंग का काम में कर रहा हूं अभी तो सेडिंग होती है वह एक तो बढ़िया होनी चाहिए अगर आप शेडिंग अच्छी नहीं करेंगे अगर शेडिंग आपकी अच्छी नहीं हाई नहीं होती है तो मुर्ति भी आपकी इतनी बढ़िया नहीं होगी क्योंकि सेडिंग पर तो सब कुछ डिपेंड करता है मुर लेकिन मुझे तो ब्रस से अच्छा लगता है श्यडिंग करने का क्योंकि काम भी अच्छा होता है देखें दोस्तों जो फिल भी पीछे बाला जो गट के पीछे हैं उसमें भी मैं श्यडिंग देकर डिजैन बना रहा हूं तो आप आराम शेकाम कीजिएगा मूर्ती भी अग देखियें दोस्तों आपको अगर ये मूर्ती पेंटिंग अच्छी लगी हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और भी वीडियो देखिए